Hello friends, welcome to learn services, this is Ramsoni. Education system हमारे देश में आज से नहीं कई सालों से एक ऐसा पॉइंट बना हुआ है जहां पे हम चाहते हैं कि एजुकेशन सिस्टम में काफ़ी डेवलपमेंट हो। नई एजुकेशन पॉलिसी उसकी तरफ में देखा जाए तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेप है, that's quite very important step. लेकिन कमाल की बात यह है कि नई एजुकेशन सिस्टम में कुछ बहुत अच्छे पॉइंट लेके आए गए, जैसे कि आप एक ही डिग्री में कई बार एंट्री ले सकते हैं, कई बार एग्जिट ले सकते हो। एक डिग्री में आप देखा जाए तो यदि आपकी डिग्री कंप्लीट नहीं होती, मतलब एक साल यदि आप डिग्री कंप्लीट करते हो तो आपको सर्टिफिकेट कोर्स मिल जाता है। यदि आप दो डिग्री दो साल कंप्लीट करते हो तो आपको डिप्लोमा मिल जाता है, और तीन साल कंप्लीट करते हो तो आपको डिग्री कोर्स मिल जाता है। देखा है तो कई सारे महत्वपूर्ण स्टेप्स हैं, लेकिन कुछ ऐसे स्टेप्स हैं जो काफ़ी एक काफ़ी एक कन्फ्यूजन क्रिएट करते हैं, काफ़ी लोगों के अंदर एक जिज्ञासा क्रिएट करते हैं। हालांकि लोग उसके बारे में बात कम करते हैं, लेकिन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारे देश में जो शिक्षकों के हालात हैं वो क्या हैं। आईएएस के बारे में थोड़ी बात करते हैं। वेल, देखिए, हमारा एजुकेशन सिस्टम ये तो जरूर बोलता है कि बच्चों के अंदर एक फैकल्टी का जो रोल होगा वो क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप करने का रोल होगा। क्या डेवलप करेगा? एक क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप करने का रोल है। अब देखिए, क्रिटिकल थिंकिंग जब डेवलप करने की बात आती है तो एक ऐसे इंसान से आप उम्मीद करते हो कि बच्चे के अंदर क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप करेगा जहां की जिसके अंदर जिसके लिए खुद भी फैसिलिटी हम क्रिएट नहीं करते। हमारे देश में teachers की बात करें तो जो गवर्नमेंट teachers हैं, जो सरकारी टीचर हैं, जो पुराने teachers हैं, उनकी सैलरी तो प्रीटी गुड है, काफ़ी अच्छी सैलरी है। लेकिन जो प्रेजेंटली जो फैकल्टी हायर किए जा रहे हैं, स्पेशली संविदा में, वर्ग तीन के teachers की सैलरी पाँच हज़ार, सात हज़ार, नौ हज़ार, वर्ग तीन, वर्ग दो, वर्ग एक, तो इस प्रकार से सैलरी का रेंज है। यदि गेस्ट फैकल्टी में आप teachers को हायर कर रहे हो तो वहाँ सैलरी महज पाँच हज़ार रुपये सैलरी होती है। और कमाल की बात यह, इतनी कम सैलरी में कोई इंसान कैसे खाना खाएगा, कैसे रहेगा? इवन एक मजदूर की सैलरी भी एक गेस्ट फैकल्टी के टीचर से ज़्यादा सैलरी होती है। तो एक वो फैकल्टी जिसके पास ये जिसको ये पता नहीं होता कल हम खाने में क्या खाएंगे, तो वो एक बच्चे के अंदर क्रिटिकल थिंकिंग कैसे डेवलप करेगा? तो क्या एजुकेशन पॉलिसी में ये डिस्कस नहीं करना चाहिए था कि एक फैकल्टी की जो minimum salary है, मिनिमम वेजेस हैं, वो कितने होने चाहिए? क्या देश में minimum wage डिक्लेयर नहीं होने चाहिए? प्राइवेट स्कूलों की बात करें तो वहां भी हालात काफ़ी नाजुक हैं। कई सारे प्राइवेट स्कूलों की सैलरी ठीक ठाक है, पंद्रह बीस हज़ार तक सैलरी है, लेकिन कुछ प्राइवेट स्कूल की सैलरी महज पाँच छः हज़ार, आठ हज़ार सैलरी है। और हमारे देश में एक सबसे बड़ी चीज़ मेरे कभी समझ नहीं आई कि हमारे यहाँ जो गेस्ट फैकल्टी हैं उनकी सैलरी हमेशा चार पाँच महीने बाद क्यों आती है। मेरे समझ में नहीं आता आप कैसे सिस्टम को बनाते हो। यदि आप गवर्नमेंट में बैठे हैं, यदि आप सी एम हैं हमारे देश के, हमारे किसी प्रदेश के सी एम हैं या मिनिस्टर्स हैं, तो मेरे ये समझ नहीं आता आप कैसी पॉलिसी बनाते हो, या आप किसी कॉलेज के हेड हो, किसी स्कूल के हेड हो, तो आप कैसी पॉलिसी बनाते हो कि एक फैकल्टी की सैलरी चार पाँच महीने बाद क्यों आती है। ये तो गेस्ट फैकल्टी है, आपको सैलरी हर महीने चाहिए, लेकिन एक गेस्ट फैकल्टी को सैलरी हर महीने क्यों नहीं चाहिए?
दूसरा पॉइंट हमारे यहाँ ये है कि कई सारे डायरेक्टर्स से मैंने बात की, कुछ डायरेक्टर से बात करी, कुछ कॉलेज के स्कूल के जो हेड हैं उनसे बात करी, तो उन्होंने क्या बोला कि ये यूजुअली जो बैचलर्स हैं ना वो मैनेज करते हैं, वो ऐसे मैनेज करते हैं। सीरियसली, मतलब आप क्या चाहते हो कि एक कोई कॉलेज में पढ़ा रहा है गेस्ट फैकल्टी के रूप में तो उसको सारी ज़िंदगी आप बैचलर ही रखना चाहते हो क्या? तो I am saying this one, ये बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है, बहुत ही बड़ा लूप होल है। और हमारे देश में एक सबसे प्रॉब्लम ये है कि प्राइवेट स्कूलों में teachers की सैलरी बहुत ही कई जगह कम पाई गई है। दूसरा एक सबसे बड़ा चैलेंज यहाँ पे है, सबसे बड़ा क्रॉस क्वेश्चन ये है कि हमारे यहाँ जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वहाँ फैकल्टीज़ को जो फैसिलिटी मिलती है, वर्किंग इन्वायरमेंट जो है वो काफ़ी ख़राब है। जैसे मैंने कई प्राइवेट स्कूलों में देखे हैं फैकल्टीज़ काम करते हुए, वो आठ आठ नौ नौ घंटे लगातार क्लासेस लेते हैं, आठ आठ नौ नौ घंटे लगातार क्लासेस लेते हैं। और ये जो आठ नौ घंटे क्लास होती है उसमें भी आप सोचिए कि यदि टाइम पीरियड का जो वेरिएशन आता है वो काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करता है। आपको पहले ग्राउंड फ्लोर में क्लास लेना है, फिर थर्ड फ्लोर में क्लास लेना है, फिर ग्राउंड फ्लोर में क्लास लेना है। तो ये जो प्रॉब्लम्स होती हैं ये भी एक बहुत ही बड़ी मैसिव प्रॉब्लम है। लोग ज़रूर कहते हैं कि हाँ ये तो मैनेज करना चाहिए, लेकिन ये वो लोग कहते हैं कि मैनेज करना चाहिए जो खुद बढ़िया आराम से ए सी में बैठ के मज़े कर रहे होते हैं। तो एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन मार्क है, इसको एड्रेस करने की हमारे देश में ज़रूर ज़रूरत है। एक हमारे पास बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि this is quite big question, this is quite massive question कि हमारे यहाँ जो minimum wage teachers के minimum wage की बात क्यों नहीं होती। हमारे देश में एक शिक्षक को कम से कम सैलरी क्यों नहीं मिलना चाहिए। देखिए एक सबसे बड़ा पॉइंट मैं आपको बताता हूं, ये आप माने ना माने, हमारे देश में जो मेंटलिटी बना रखी है, चाहे वो पॉलिटिशियंस हों, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटर्स हों, चाहे वो किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर्स या प्रोफेसर्स हों, एक मेंटलिटी बना रखी है हर किसी ने कि जो टीचिंग में जॉब करता है वो कहीं ना कहीं उसको कहीं नहीं जॉब नहीं मिली इसलिए वो टीचिंग में जॉब करने आ गया। तो जनरली उनको दोयम दर्जे का व्यवहार किया था, उनको उनके साथ कभी भी फेयर ट्रीटमेंट नहीं किया था। तो एक बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम ये है कि इसी कारण उनकी जो सैलरी का जो स्ट्रक्चर होता है वो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क क्रिएट करता है। एनीवे, यदि आप इन चीज़ों को एड्रेस कर भी देते हैं, कई लोग कहते हैं कि हाँ गवर्नमेंट स्कूल के teachers की सैलरी तो काफ़ी अच्छी है इस समय, जो वैकेंसीज निकल रही हो तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी निकल रही है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि एक फैकल्टी की जो वैकेंसी निकालते हैं आप, यदि हम मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में फैकल्टीज की वैकेंसी कितने साल में निकलती है? आठ साल, दस साल? अजी आप ये बताओ कि हर साल आप फैकल्टी की रिक्रूटमेंट तक नहीं करते हो, एक बंदा जो एम ए या एम एस सी कर रखा है वो क्या करेगा? तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। फैकल्टीज जो हमारे देश में teachers है, जिनके पास, आपको एक चीज़ बताऊं, एक अच्छा टीचर यदि किसी बच्चे को मिल जाए तो उसकी दिशा और दशा दोनों बदल सकता है। ये आपको पता होना चाहिए। यदि आप भी कभी एक ias ऑफिसर बने होंगे, ips ऑफिसर बने हों, या जो भी आप बने हों, जो ias ips officer बने हों, कहीं ना कहीं उनकी लाइफ में एक टीचर का ही रोल है।
ये अलग बात है उनकी लाइफ में एक कोचिंग के टीचर का रोल रहा हो या किसी ऐसे टीचर का रोल रहा हो, स्कूल टीचर का रोल रहा हो, एक दो फैकल्टी ऐसे लाइफ में बदलते हैं, बट एनी how teachers का रोल बहुत बड़ा होता है। तो ये teachers को यदि आप फैसिलिटी क्रिएट नहीं करोगे, teachers की हालत बदहाल करके रखोगे, तो एक टीचर बच्चे को क्रिटिकल थिंकिंग कैसे सिखाएगा? तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जिसको मैं एड्रेस करना चाहता हूं। हालांकि एक सीरीज है जो हम teachers के लिए जरूर यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। तो यदि आप टीचर हैं तो जरूर इस वीडियो को शेयर करें, अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे लोगों को पता चले कि ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जिसको हमारे देश में एड्रेस करने की जरूरत है। तो फिलहाल मैं तीन पॉइंट्स को डिस्कस करूंगा। पहली बात यह है, हमारे देश में जो teachers हैं उनकी सैलरी जो है, minimum wage, जो न्यूनतम सैलरी है वो डिक्लेयर होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर जो शिक्षकों का एक्सप्लॉयटेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है। दूसरी पॉइंट ये है कि जो वर्किंग एनवायरनमेंट है वो एड्रेस होना बहुत ज़रूरी है। This is a very important point. और तीसरा पॉइंट है, प्राइवेट स्कूल में एक बड़ी प्रॉब्लम पाई गई है, और वहाँ ये प्रॉब्लम पाई गई है कि जो फैकल्टीज स्पेशली वुमेन है, तो वहाँ पर जब मैटरनिटी की प्रॉब्लम आती है, जो मैटरनिटी बेनिफिट हमारी सरकार देने की वादे करती है, लेकिन जब भी प्राइवेट स्कूल में मैटरनिटी की प्रॉब्लम आती है तो वहाँ पे उस फैकल्टी को यूजुअली फायर कर दिया जाता है और मैटरनिटी बेनिफिट उस फैकल्टी को नहीं मिलती। इसको एड्रेस करने के लिए जो मैकेनिज्म बना रखी है हमने, बहुत ही वीक मैकेनिज्म है। क्यों? क्योंकि आप कहते हो आपको कोर्ट में केस लड़ना चाहिए, क्यों आप ऐसी कोई मैकेनिज्म नहीं बनाते हो जहां पर आप डायरेक्टली अप्रोच कर सकते हो? तो मैटरनिटी बेनिफिट का जो अप्रोच है, ये ये यदि आप सर्वे करें हमारे स्टेट में तो आपको बहुत ही चौंकाने वाले आंकड़े मिलेंगे। कई बार लोग सोचते हैं ठीक है चलो हम घर में बैठे रहेंगे, बट ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो स्कूलों को डायरेक्शन मिलना चाहिए, उनको यहाँ तक ये भी डायरेक्शन होना चाहिए कि यदि किसी स्कूल ने मैटरनिटी बेनिफिट नहीं दिया तो उसकी बेसिक रजिस्ट्रेशन जो है वो कैंसिल कर दी जानी चाहिए। तो इससे असर पड़ेगा। जो कई बार क्या होता है, पनिशमेंट थोड़ी बड़ा डिक्लेयर करना पड़ता है, तब जाके लोग उससे सही पॉजिटिव एक्शन लेते हैं। तो हमारे देश में कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो फैकल्टीज उससे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, इसको एड्रेस करने की जरूरत है। I hope so आप इसमें सपोर्ट करेंगे। आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, दोस्तों को बीच में शेयर करें, उनको भी इन्फॉर्मेशन मिले। और यहाँ पे एक मूवमेंट की ज़रूरत है जहाँ पे teachers की जो प्रॉब्लम है उसको एड्रेस करने की पूरे देश में एक बहुत बड़ी ज़रूरत है। फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। That's all, thank you.